PW nursingwallah लेकर आया है क्रिसमस और new year offer nursing preparation को और भी शार्प करने के लिए। मेडिकल फील्ड की पहचान नर्सिंग स्टाफ और डॉक्टर से होती है और डॉक्टर से काम को नर्सेज ही एग्जीक्यूट करते हैं, जिनके बिना मेडिकल इंडस्ट्री चल ही नहीं सकती है। एम्स, डी ट्रिपल एस बी या फिर आर आर बी में नर्सिंग ऑफिसर बनने का सपना आसान नहीं होता है, क्योंकि इसमें सीट्स जो होती हैं बहुत ज़्यादा लिमिटेड होती हैं और कंपटीशन भी बहुत ज़्यादा टफ होता है। बट क्या आपको पता है 1000 प्लस स्टूडेंट ने नॉर्सेट 6.2 एग्ज़ाम की प्रिपरेशन के लिए पीडब्ल्यू के आरोग्यम बैच पर भरोसा जताया है। इन स्टूडेंट्स के फीडबैक पर हम लेकर आए हैं टू न्यू अमेजिंग बैचेस। पहला है Nightingale batch for AIIMS NORCET 6.2 exam और आयुष्मान बैच जो कि है for AIIMS NORCET 6.2 and other जो भी नर्सिंग ऑफिसर के एग्जाम्स होते हैं उन सब के लिए एप्लीकेबल है, जिसकी कॉस्ट है only 1699 for AIIMS NORCET 6.2। Nightingale batch जिसकी कॉस्ट है 6000, बट आपको यह क्रिसमस ऑफर में मिलेगा 2100 में सिर्फ for AIIMS NORCET 6.2 exam and other nursing exam जो आपको विनिंग प्रिपरेशन कराएंगे। नर्सिंग ऑफिसर के सपने को पूरा करने के लिए नीचे दिए गए लिंक्स पर अभी तुरंत क्लिक करें। Use my code SHIVAM10 to get 10% instant discount. My name is Shivam Upadhyay, student of King George Medical University Lucknow. तो अभी तक इसके पहले मैंने जो बायोलॉजी का जो फर्स्ट बेसिक्स ऑफ बायोलॉजी के ऊपर जो वीडियो बनाया था उसका फर्स्ट लेक्चर था, उसमें मैंने आपको 25 क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कराई थी। तो आज इस वीडियो में मैं आपको अनदर जो 25 क्वेश्चंस रिमेनिंग है उसकी प्रैक्टिस आपको कराने वाला हूँ। तो ये वीडियो जो है आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। आप चाहे जिस भी एग्ज़ाम नर्सिंग के जो, जो भी एग्ज़ाम की आप प्रिपरेशन कर रहे हो, चाहे वो यूपी सी नेट हो, ABVMU या फिर जो भी अदर स्टेट्स के जो एग्ज़ाम होते हैं, तो उनमें नर्सिंग के जो क्वेश्चंस होते हैं बायोलॉजी के, बेसिक्स ऑफ बायोलॉजी के, उसके क्वेश्चंस ये जो हैं बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो एंड तक देखना है। वीडियो अगर आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल के सपोर्ट में चैनल को एक सब्सक्राइब कर देना ताकि मेरे को ऐसे वीडियो बनाने के लिए मोटिवेशन मिलती रहे और आप तक मैं वीडियो ऐसे ही लाते रहूँ।
सबसे पहले आप देखते हैं twenty six question. Twenty six question में कह रहा है कि radial conduction of water takes place by, जो प्लांट्स होते हैं प्लांट्स में जो रेडियल कंडक्शन होता है वो किसके थ्रू होता है। तो पहला ऑप्शन है वेसल, सेकंड है वेसल एंड ट्रैकीड्स, थर्ड है फ्लोएम एंड फोर्थ है ray parenchyma cells, ray parenchymatous cell. तो 26 का कौन सा ऑप्शन सही होगा? 26 का होगा फोर्थ होगा, जो एक मिनट, जो रे पैरेन्काइमेटस सेल्स होती हैं उनके थ्रू जो होता है रेडियल कंडक्शन ऑफ वाटर होता है प्लांट्स के चारों तरफ उसके पेरिफेरी तक।
उसके बाद देखते हैं ट्वेंटी सेवन क्वेश्चन में। ट्वेंटी सेवन क्वेश्चन में बोल रहा है कि which of the following plants shows multiple epidermis. कौन से मतलब ऐसे प्लांट्स होते हैं जो मल्टीपल एपिडर्मिस शोज करते हैं। तो ऑप्शंस देख लेते हैं। ऑप्शंस में है क्रोटॉन, बी है एलियम, थर्ड है नेरियम एंड फोर्थ है कुकुरबिटा। तो इसका जो ट्वेंटी सेवन का कौन सा ऑप्शन सही होगा? ट्वेंटी सेवन का होगा थर्ड होगा नेरियम। जो नेरियम का प्लांट होता है उसमें मल्टीपल एपिडर्मिस शोज करता है। तो ये सब कुछ है जो बायोलॉजी के बेसिक्स क्वेश्चंस हैं जो इनके आने की पॉसिबिलिटी ज़्यादा होती है एग्जाम्स में। तो अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे, ट्वेंटी एट क्वेश्चन में। तो ट्वेंटी एट क्वेश्चन में बोला है the tissue covering the external surface of animal and internal surface of vesicles organs is, मतलब ऐसे टिश्यू की जो कवरिंग होती है एक्सटर्नल सरफेस और internal visceral organ. Visceral organ मतलब ऐसे ऑर्गन जो इनवॉलेंट्री होता है, जिन पर हमारा कोई कंट्रोल नहीं होता, जैसे स्टमक हो गया, इंटेस्टाइन हो गया, तो इन सबको विसरल ऑर्गन बोलते हैं। तो एक बार इनके ऑप्शंस पढ़ लेते हैं। पहला है एडिपोज टिश्यू, सेकंड है कनेक्टिव टिश्यू एंड थर्ड है कार्टिलेजिनस टिश्यू एंड डी है एपिडर्मल एपिथेलियल टिश्यू। तो इसमें इसका जो ट्वेंटी एट होगा, ट्वेंटी एट का कौन सा ऑप्शन सही होगा? ट्वेंटी एट का फोर्थ होगा एपिथेलियल टिश्यू। एपिथेलियल जो हमारे एपिथेलियल जो सबसे आउटर कवरिंग होती है हमारे बॉडी सरफेस की, वो किसकी होती है? एपिथेलियल की होती है। और इंटरनल सरफेस आप जो विसरल ऑर्गन्स होते हैं, विसरल ऑर्गन की जो इंटरनल सरफेस की लाइनिंग होती है वो भी किसकी? एपिथेलियल टिश्यू की होती है। उसके बाद बढ़ते हैं ट्वेंटी नाइन क्वेश्चन पे। तो ट्वेंटी नाइन क्वेश्चन में बोल रहा है कि all of the following are example of connective tissue except. इनमें से चार ऑप्शन दिए गए हैं, चारों में से तीन जो हैं वो कनेक्टिव टिश्यू के एग्जाम्पल हैं, चौथा नहीं है। तो पहला, पहला देख लेते हैं, पहला ऑप्शन, पहले ऑप्शन टेंडन है, डी है लिगामेंट, सी है मसल एंड डी है एडिपोज टिश्यू। तो ट्वेंटी नाइन का कौन सा ऑप्शन सही है? ट्वेंटी नाइन का थर्ड ऑप्शन सही है, मसल। तो जो एक बार मैं आपको फिर से बता देता हूँ जो कनेक्टिव टिश्यू के जो एग्जाम्पल्स होते हैं, ब्लड, बोन, लिम्फ, कार्टिलेज, ये जो चार एग्जाम्पल होते हैं ये कनेक्टिव टिश्यू के एग्जाम्पल होते हैं। थर्टी क्वेश्चन में बोल रहा है कि Wharton's jelly present in umbilical cord is an example of. जो व्हार्टन्स जेली प्रेजेंट होता है अम्बिलिकल कॉर्ड में किसका एग्जाम्पल है? तो वो कौन से टिश्यू का बना होता है बेसिकली ये पूछना चाह रहा है इस क्वेश्चन में। तो पहला है एडिपोज टिश्यू, सेकंड है mucus connective tissue and C है एरियोलर टिश्यू, डी है इलास्टिक कनेक्टिव टिश्यू। तो थर्टी का कौन सा ऑप्शन सही है? थर्टी का बी होगा, म्यूकस कनेक्टिव टिश्यू।
उसके बाद बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी वन में। थर्टी वन में पूछा कि blood is a kind of, blood जो है किस तरह का टिश्यू है। तो इसका जो अभी मैंने एग्जांपल था आपको बताया था कि किस टिश्यू का एग्जांपल है, इसका जो, इसका जो आंसर है आप मेरे उसको आप लोग कमेंट सेक्शन में बताओगे कि इसका कौन सा एग्जांपल जो है सही है, मतलब किस किस टिश्यू का एग्जांपल है, तो आप उसको कमेंट सेक्शन में बताना, ये आपके लिए मैं वर्क दे रहा हूँ, बहुत ईजी है वो उसका आंसर। उसके बाद थर्टी टू में बोला कि ligament is mainly made up of, जो लिगामेंट्स होते हैं लिगामेंट्स किसके बने होते हैं, तो पहला ऑप्शन क्या है रेटिकुलिन, बी है इलास्टिन, सी है मायोसिन, डी है कोलेजन। तो थर्टी टू का कौन सा सही होगा, थर्टी टू का बी होगा इलास्टिन। थर्टी थ्री क्वेश्चन बोल रहा है कि the outer covering of cartilage is called, जो कार्टिलेज होता है कार्टिलेज की जो आउटर कवरिंग होती है किसकी बनी होती है, तो किसकी होती है, peritoneum, periosteum, endosteum and perichondrium. तो थर्टी थ्री का कौन सा ऑप्शन सही है, थर्टी थ्री का होगा बी ऑप्शन सही, periosteum. Cardiac muscle is cardiac muscle is found in, जो कार्डियक मसल होता है कहाँ पे पाई जाती हैं, पेरिकार्डियम, इंडोकार्डियम, मायोकार्डियम, पेरी, पेरी क्या है, पेरिटोनियम। तो ये सब जो मतलब हार्ट की जो मसल लेयर्स होती हैं उनमें कहाँ किसमें पाई जाती हैं। तो, तो थर्टी फोर का कौन सा ऑप्शन सही है, थर्टी फोर का सी है मायोकार्डियम, यस। उसके बाद फिर बोला है smooth muscles are, smooth muscle कैसी होती हैं, तो उसके उसके कैरेक्टरिस्टिक्स ऑप्शंस में दिए हैं, तो उन कैरेक्टरिस्टिक्स को मैं मैच करना है अकॉर्डिंग टू स्मूथ मसल। तो पहला ऑप्शन क्या है, इनवॉलेंट्री, हाँ होती हैं, फ्यूजीफॉर्म एंड नॉन स्ट्रिएटेड। हम्म, पहले ही ऑप्शन में सारी इसकी जो भी कैरेक्टरिस्टिक्स हैं वो मैच कर रही हैं। एक बार अगला पढ़ लेते हैं, वॉलेंट्री नहीं, इनवॉलेंट्री, सिलेंड्रिकल नहीं, वॉलेंट्री नहीं, नहीं, तो कौन सा ऑप्शन सही है इसका, थर्टी फाइव का पहला ही सही होगा, इनवॉलेंट्री, फ्यूजीफॉर्म। फ्यूजीफॉर्म का मतलब होता है कि ऐसे अब मतलब ऐसे नुकीला जो नहीं, ऐसे नुकीला आगे से टेप एंड्स, जो इसके एंड्स होते हैं टेपरिंग होते हैं, ऐसे कुछ इस तरह, इसको बोलते हैं फ्यूजीफॉर्म। उसके बाद थर्टी सिक्स क्वेश्चन में देखते हैं। थर्टी सिक्स क्वेश्चन में बोला है tendons and ligaments are kind of, जो टेंडन और लिगामेंट होते हैं किसके एग्जाम्पल हैं, तो इसका भी आंसर मैं आपको अभी ऊपर बता चुका हूँ किसके एग्जाम्पल है, कनेक्टिव टिश्यू के।
थर्टी सेवन क्वेश्चन में बोल रहा है कि the cavities of alveoli of lungs are lined by, जो लंग्स की जो एल्वियोलाई होती है अंदर, जो आप ऐसे देखोगे जो लंग्स की एल्वियोलाई होती हैं जहाँ पे गैसेस, जहाँ पे ब्लड और एल्वियोलाई से गैसेस का एक्सचेंज होता है, ठीक है, इनका आदान प्रदान आपस में होता है। तो ये जो जो मतलब एल्वियोलाई होती है किसकी बनी होती है? तो थर्टी सेवन जो इसका किसकी होती है, स्क्वैमस एपिथेलियम का एग्जांपल है। बहुत मतलब बहुत बार एग्जाम से पूछा गया है ये चीज़ कि चाहे उन इवन ये समझो कि नीट के लेवल का एक क्वेश्चन है और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको काफ़ी आपको ध्यान से देखना है। जो एल्वियोलाई होता है स्क्वैमस एपिथेलियम का बना होता है और स्क्वैमस एपिथेलियम जो होता है ब्लड वेसल से गैसेस का एक्सचेंज करता है, जहाँ से ब्लड वेसल्स और जो बाहर एटमॉस्फेयर आती है अंदर उसका एक्सचेंज होता है। और अब थर्टी एट क्वेश्चन में पूछा है कि fibroblast, macrophages and mast cell are seen in, तो ये सब जो होते हैं किसमें फाइब्रोब्लास्ट हो गया, मैक्रोफेजेस और मास्ट सेल किसमें देखे जाते हैं? ऑप्शन एक बार देख लेते हैं। एपिथेलियल टिश्यू, बी है कनेक्टिव टिश्यू, सी है skeletal muscle tissue and D है स्मूथ मसल टिश्यू। तो थर्टी एट का कौन सा ऑप्शन सही है? थर्टी एट का इसमें बी सही होगा, कौन सा? Connective tissue. बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगले क्वेश्चन बोल रहा है कि choose the wrong statement with reference smooth muscle. आपको जो है स्मूथ मसल्स के रेफरेंस में आपको रॉन्ग स्टेटमेंट यहाँ पर सर्च करना है। तो एक बार ऑप्शंस पढ़ लेते हैं। पहले ऑप्शन में बोल रहा है कि myofibril shows alternate dark and light bands, ठीक है। तो थर्टी एट का कौन सा नहीं है सही? पहला तो सही है, ठीक है, क्योंकि अल्टरनेट जो है लाइट एंड डार्क बैंड दिखते हैं। उसके बाद बोला है कि they are spindle shaped unnucleated cell, नहीं स्पिंडल शेप तो होते हैं बट कैसे न्यूक्लिएटेड होते हैं, तो किसका कौन सा, तो यही कौन सा है, यही इसका रॉन्ग स्टेटमेंट है। दे आर रॉन्ग स्टेटमेंट ना, हाँ दे आर स्पिंडल शेप है। बाकी ऑप्शन एक बार फिर से पढ़ लेते हैं, बट इसका किसका कौन सा सेकंड ऑप्शन ही सही होगा। They, their contractions are under control of autonomous nervous system, सही है। दे एग्जिबिट है प्रोलॉन्ग, हाँ नहीं वही सेम बी, इसका जो बी ही होगा वो सही ऑप्शन है। उसके बाद फोर्टी क्वेश्चन में देखते हैं क्या कह रहा है। फोर्टी क्वेश्चन में बोला है कि which one is the which one is a specialised connective tissue among these, इनमें से कौन सा जो है स्पेशलाइज्ड कनेक्टिव टिश्यू का एग्जाम्पल है? तो adipose tissue, bone, areolar, fibroblast. तो फोर्टी का कौन सा ऑप्शन सही है? फोर्टी का बी होगा, बोन।
फोर्टी वन क्वेश्चन बोला कि cellular organisation of body is present in, जो सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन होता है बॉडी का किसमें प्रेजेंट होता है? तो एनिलिड्स हो गया, प्लेटी हेलमिन्थीज, पोरीफेरा एंड यूरोकॉर्डेटा। तो इसका नहीं, फोर्टी वन का जो होगा, फोर्टी वन में नहीं, एनिलिडा में नहीं, और नहीं इसमें भी नहीं, हाँ पोरीफेरा जो होता है, हाँ यूरोकॉर्डेटा में नहीं होगा, तो किसमें होगा? पोरीफेरा में होगा। तो फोर्टी वन का कौन सा ऑप्शन सही है? फोर्टी वन का सी सही होगा। उसके बाद फोर्टी टू में देखते हैं। फोर्टी टू में बोला है collar, collar cells are characteristics of, जो कॉलर सेल्स पाए जाते हैं किसके वो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, तो किसकी विशेषता है वो। तो पहला ऑप्शन है अर्थवर्म, बी है राउंड वर्म, सी है सीलेंट्रेट एंड डी है स्पंज, स्पंजेस। तो फोर्टी टू का कौन सा ऑप्शन सही है? फोर्टी टू का होगा डी होगा क्या, स्पॉन्जेस। उसके बाद है देखते हैं फोर्टी थ्री क्वेश्चन में, in most simple type canal system of Porifera water flows through the one of the following ways. हाँ ये जो है देखो एन सी आर टी में इस, इसका मतलब इसका बना हुआ है वहाँ पे। आप अगर आप इसकी थियरी पढ़ोगे आप पोरीफेरा की, तो वहाँ पे सिंपली आपको बताता है कि जो है जो इसका मतलब ऑस्टिया टू एक्सटीरियर जो वाटर जाता है जहाँ से मतलब पोरीफेरा के, तो उसका मतलब सही जो है वो क्रम क्या है, ठीक है। तो एक बार देख लेते हैं पहला क्या है, पहला ऑस्टिया, फोर्टी थ्री का क्या होगा, अच्छा हाँ ऑस्टिया से ब्लड जो, ओ सॉरी ऑस्टिया से वाटर इंटर करता है, ऑस्टिया स्पॉन्जोसील ऑस्कुलम एंड एक्सटीरियर। तो यार इसका पहला ही ऑप्शन सही लग रहा है। हम्म हम्म ऑस्टिया, ऑस्टिया से तो जाता है, तो ऑस्टिया बाकी तीनों में तो है ही नहीं पहले, इस हिसाब से कौन सा इसका पहला ही ऑप्शन सही है। तो आप देखो एक एक ऑप्शन, ऑप्शंस में भी एक वर्ड से आप पता कर सकते हो कि इसका कौन सा ऑप्शन सही है, अगर आपको जो सही क्रम है याद है तो। तो इसलिए आपको मतलब काफ़ी जो भी, जो भी जितना भी आप पढ़ो उतना चीज़ अच्छे से पढ़ो, ताकि चाहे आप रोज लोग मेरे से कमेंट सेक्शन में पूछते हैं कि हमें कितना घंटे पढ़ाई करना चाहिए, तो देखो घंटे डिपेंड नहीं करते हैं कि आपको कितना पढ़ना चाहिए, डिपेंड ये करता है कि आप कितने आवर्स जो है इफेक्टिवली पढ़ रहे हो, दैट इज़ इम्पोर्टेंट। तो पढ़ते हैं फोर्टी फोर क्वेश्चन में। फोर्टी फोर क्वेश्चन बोला कि radial symmetry is seen in, जो रेडियल सिमेट्री होता है वो किसमें सीन होता है, तो हाइड्रा, क्या है, सिस्टमोन, सिस्टोमा एंड टिनिया एंड फैशियोला। तो फोर्टी फोर का, फोर्टी फोर का कौन सा ऑप्शन सही है? फोर्टी फोर का पहला गया हाइड्रा। एनिमल्स विदाउट एनस, जो एनिमल्स होते हैं विदाउट एनस के कौन से हैं? Unio and Pheretima, Fasciola and Periplaneta. तो फोर्टी फाइव का कौन सा ऑप्शन सही है? फोर्टी फाइव का सी होगा।
ये सब भी जो मतलब देखो बेसिक्स ऑफ बायोलॉजी का मतलब वही होता है कि जो मतलब बायोलॉजी के जो बेसिक्स चीज़ें हैं जिनको आपको जानना चाहिए वही क्वेश्चन इससे पूछे जाते हैं। तो बहुत मतलब काफ़ी इंपॉर्टेंट है यार एक जो मैं आपको करा रहा हूँ ये, इनमें से काफ़ी क्वेश्चन आने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। तो इसलिए इसको जो जितना भी क्वेश्चन आप पढ़ो ध्यान से पढ़ो, जितना भी मतलब देर आप पढ़ाई करें इफेक्टिवली पढ़ो। बाकी 46 क्वेश्चन देखते हैं। 46 क्वेश्चन में बोला कि jelly fish belongs to class, जो जेली फिश होता है किस क्लास से बिलोंग करता है, तो ऑप्शन एक बार देख लेते हैं, Hydrozoa and Scyphozoa and Anthozoa and none of these. तो 46 का कौन सा होगा? 46 का बी ऑप्शन सही है। 47 बोला है कि budding is found in, budding जो है कहाँ पाया जाता है, जैसे सब ये भी मतलब काफ़ी देखो एनसीईआरटी का भी एग्जाम्पल है। 47 कौन सा होगा? हाइड्रा होगा। हाइड्रा में कैसा बडिंग पाया जाता है। तो एनसीईआरटी भी देखो आपके लिए काफ़ी एग्जाम अगर अच्छी, अगर जितने बच्चे सीबीएसई बोर्ड से अगर उन्होंने एनसीईआरटी से पढ़ाई किया है, और यूपी बोर्ड के यूपी बोर्ड में भी अब तो एनसीईआरटी जो है चलने लगी है, तो आपको अपने जो मतलब बायो के लिए खासकर तो एनसीईआरटी बहुत अच्छे से प्रिपेयर करनी है, क्योंकि एनसीईआरटी से बाहर इसमें एक भी क्वेश्चन जो है नहीं पूछे जाएंगे। 48 क्वेश्चन में बोला है कि कैविटी ऑफ सीलेंट्रेट क्या है, आ, हाँ cavity of coelenterates is called. जो सीलेंट्रेट्स होते हैं, सीलेंट्रेट्स की जो कैविटी होती है उसको क्या बोलते हैं? पोरीफेरा सीलेंट्रेटा। तो पहला क्या है? पहला है सीलेंट्रॉन, बी है सीलोम एंड डी है सी है कैविटी। तो 48 का कौन सा ऑप्शन सही होगा? 48 का फर्स्ट ऑप्शन सही है। इसके सीलेंट्रेटा के नाम से ही पता चल रहा है कि इसका कौन सा ऑप्शन सही है। 49 क्वेश्चन बोला कि medusa is reproductive organ of, तो जैसे पॉलिप से मेड्यूसा, मेड्यूसा से पॉलिप जो बनता है, आपने पढ़ा होगा इसको, तो ये किसका एग्जाम्पल है? बहुत एनसीईआरटी में ये भी लिखा हुआ है। पहला क्या है? हाइड्रा, बी है ऑरेलिया एंड सी है ओबेलिया एंड डी है सी एनिमोन। तो 49 का कौन सा ऑप्शन सही है? 49 का सी होगा ओबेलिया में। एनसीईआरटी में सीधा इसका जो फिगर भी बना हुआ है, पॉलिप मेड्यू, पॉलिप से मेड्यूसा, मेड्यूसा से पॉलिप कैसे बनता है। अब बात करते हैं अपने जो आज के लेक्चर की लास्ट क्वेश्चन की। तो इस क्वेश्चन में बोला है कि which of the following animal phyla does not possess at a coelom. देखो जितने बच्चे हिंदी मीडियम से हैं उनको मैं बता दूं कि प्रोसेसेस का मतलब होता है कि प्रेजेंट, ठीक है। तो ऑप्शंस देख लेते हैं। ऑप्शंस में बोला है कि प्लेटी हेलमिन्थीज, बी है एनलिडा, सी है क्या है मोल्यूशिया एंड डी है इकाइनोडर्मेटा। तो इसका 50 का कौन सा ऑप्शन सही है? 50 का पहला ही ऑप्शन सही है, प्लेटी हेलमिन्थीज। तो ये आज के कुछ जो है 25 क्वेश्चन जो मैंने आपको कराया, 25 क्वेश्चन मैंने आपको पहले लेक्चर में कराया था और 25 है सेकंड लेक्चर में आपको करा रहा हूँ। जो भी ये जितने भी क्वेश्चन हैं बेटा आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इसको आपको बहुत ध्यान से करना है कि मैं इतना तो श्योर बोल रहा हूँ कि इस बार जो आपको 24 में आप एग्जाम दोगे उसमें इसमें से आराम से 3 से 4 क्वेश्चन बहुत आराम से पूछे जाएंगे, बाकी और भी पूछे जा सकते हैं। तो आप जितने भी क्वेश्चन यहाँ किए हो उसको अभी एक बार आप देख चुके हो तो उसको कुछ टाइम टाइम पे आप जो है रिवाइज करते रहना है, ताकि जो आपके आपको क्वेश्चन जो है रिमाइंड रहे उनके ऑप्शंस। ठीक है, तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो फिर से एक बार वीडियो को लाइक कर देना और चैनल के सपोर्ट में चैनल को सब्सक्राइब कर देना ताकि ऐसी वीडियोज़ मैं आप तक पहुंचाता रहूँ। Thank you so much watching for this video.